जो लौह काल था, ठीक है, वो किससे अटैच था, किससे एसोसिएटेड है? Grey pottery, black and red pottery, या फिर ओचर कलर्ड पॉटरी, या फिर नॉर्दर्न ब्लैक पॉलिश पॉटरी। चलिए बच्चों फटाफट बताइए कि किस पॉटरी से या फिर वो उस आयरन एज में कौन सी पॉटरी थी, ठीक है। ये कल्चर, आर्ट एंड कल्चर का सवाल है बच्चों, तो आप लोग बताइए यहाँ पर राजेश, विनय, फटाफट बताइए कि किस पॉटरी से एसोसिएटेड है बच्चों वो। मेरी आवाज आ रही है आप लोग को? ओके ठीक है, तो आप लोग फटाफट बताइए कि एंशिएंट आयरन एज जो है वो अटैच है किससे, ग्रे, ब्लैक, ओचर या फिर northern black polish pottery. Rajesh, Vinay, चलिए मैं उसका उत्तर खुद ही बता देता हूं, ये है ग्रे पॉटरी, ठीक है बच्चों, ये है ग्रे पॉटरी, ठीक है, ग्रे पॉटरी से, ग्रे पॉटरी से यहां पर एसोसिएटेड है, ठीक है। तो चलिए हम लोग अपना नेक्स्ट सवाल देख लेते हैं। Who among the following book based, which among the following book is based on the exploits of Yashovarman of Kannauj, ठीक है, यशोवर्मन ऑफ कन्नौज जो है, ठीक है, ये किस, ये एक राजा की बात हो रही है, कन्नौज के राजा थे यशोवर्मन। तो यहाँ पर कौन सी किताब है, क्या वो राजतरंगिणी है कलहन के द्वारा लिखी गई है, या फिर गुदावाहो है, ठीक है, या मालविकाग्निमित्र है, या फिर ऑल ऑफ द अबव है, कौन सी किताब है यहाँ पर जो, हाँ हिंदी, हिंदी में बेटा समझा रहा हूँ, देखिए मैंने पहले ही विनय बता दिया है कि क्वेश्चन यहाँ पर इंग्लिश में आपको जरूर मिलेंगे, लेकिन उसका हिंदी रूपांतरण मैं आपको बताता रहूंगा। कह रहा है कि which among the following book, इनमें से ये चार किताबें यहाँ पर दी हुई हैं, तो इनमें से कौन सी किताब है जो यहाँ पर जो यशोवर्मन जो कन्नौज के राजा हैं उनके एक्सप्लॉइट्स के बारे में, उनके, उनका जो विध्वंस हुआ था उनके जो साम्राज्य का, उससे यहाँ पर डील करती है। क्या वो कलहन के द्वारा लिखी गई राजतरंगिणी है, या फिर गुदावाहो है, या फिर मालविकाग्निमित्र है, या फिर इनमें से सभी हैं, ठीक है। हाँ बेटा भाषा को यहां बाध्यता ना बनाइए विनय जी, ठीक है, ज्ञान जो है वो भाषा का मोहताज नहीं होता है, ठीक है। चलिए तो क्वेश्चन को मैं समझा रहा हूं, बस आप यहां पर समझ को आप अपनी मैटर कीजिए, ठीक है। तो आप फटाफट यहां बताइए कि जो यहां पर यशोवर्मन जो राजा हैं कन्नौज के, उनके एक्सप्लॉइट्स के बारे में कौन सी किताब है जो डिस्कस करती है, क्या वो राजतरंगिणी है, गुदावाहो है, मालविकाग्निमित्र है, या फिर इनमें से सभी है। चलिए कोई बात नहीं, मैं बताता हूं, ये है गुदावाहो, ठीक है, गुदावाहो है बच्चों, ठीक है, गुदावाहो है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देख लेते हैं आज का। विक्रमशिला विहार, ठीक है, विक्रमशिला विहार जो है इसको खोजने वाले कौन है, who was the founder of, Vinay बेटा, हाँ राजेश की तरह आप भी जो है अपने जो आंसर है उसको कमेंट सेक्शन में डालिएगा, तो क्वेश्चन नंबर जरूर आप जरूर इसमें डिस्कस कीजिए, ठीक है, क्वेश्चन नंबर जरूर मेंशन कीजिए, ठीक है। हाँ धर्मपाल है, चलिए आप लोग कह रहे हैं धर्मपाल, देख लेता हूं, बिल्कुल सही, आप लोग सही हैं, धर्मपाल जो है।
विक्रमशिला विहार के फाउंडर है। बहुत बढ़िया विनय बेटा, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं फटाफट। बाघ पेंटिंग, बाघ पेंटिंग जो है गुप्त साम्राज्य की, ठीक है, ये किस प्रदेश में, किस इंडियन स्टेट में पाई जाती है, ठीक है, किस प्रदेश में? हाँ हाँ बेटा बिल्कुल सही, धर्मपाल बिल्कुल सही थे, ठीक है, राजेश बिल्कुल सही, थ्री का ए हो चुका है, चौथे पे आ गए। पूछा रहा आपसे कि जो बाघ पेंटिंग है, ठीक है, बाघ पेंटिंग है गुप्त साम्राज्य के, ठीक है, गुप्त साम्राज्य आपको पता है 300 एडी में शुरू हुआ था ये लगभग, ठीक है, तो गुप्त साम्राज्य की ये किस प्रदेश में, क्या वो बिहार में, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ या फिर मध्य प्रदेश में? चलिए आपको बताइए महाराष्ट्र में, तो किस प्रदेश में पाई जाती है बच्चों? फटाफट सभी लोग बताइए इसका उत्तर क्या होगा। चार प्रदेश आपके सामने हैं और गुप्त साम्राज्य के बाघ पेंटिंग की बात हो रही है यहां पर, ठीक है, ओके। फोर का बी मध्य प्रदेश कह रहे हैं विनय। राजेश बेटा क्या कहना चाहेंगे आप इस प्रश्न के बारे में? ये आप देख सकते हैं जो प्रश्न अभी आपके चल रहे हैं ये लगभग कल्चर को इंडिकेट कर रहे हैं, जो कि एंशिएंट हिस्ट्री के कल्चर हमारे यहाँ कैसे रहे हैं, ठीक है, उसको इंडिकेट कर रहे हैं। फोर का डी राजेश कह रहे हैं, चलिए देख लेते हैं इसको क्या है इसका उत्तर, और बिल्कुल मध्य प्रदेश है, ठीक है, विनय बिल्कुल सही है, आपके ज्ञान का सागर यूं ही जो है बिल्कुल भरा रहे, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अगला प्रश्न है कि which emperor wrote the play Nagananda in Sanskrit language. देखिए किस शासक ने, ठीक है, किस शासक ने जो है नागनंदा, ठीक है, नागनंदा एक पुस्तक का नाम है, उसको संस्कृत भाषा में लिखा है, ठीक है, ये ये प्ले है, एक नाट्य है नागनंदा, इसको संस्कृत भाषा में किसने लिखा है? क्या वो प्रभाकर वर्धन है, हर्षवर्धन है, चंद्रगुप्त द्वितीय या बिंदुसार? फटाफट बताइए किसने जो है नागनंदा को जो है संस्कृत भाषा में लिखा है। ओके, बिल्कुल बिल्कुल सही थी आप, बिल्कुल एमपी बिल्कुल सही था। चलिए प्रश्न संख्या फोर ए पे आ जाइए। एक्चुअली प्रश्न की संख्या हमने बना दी थी, उसमें जगह नहीं मिल रही थी, तो जैसे फंडामेंटल ड्यूटीज को इंसर्ट किया गया था और उसी तरह हमने यहाँ फोर ए इंसर्ट किया है, ठीक है। चलिए प्रश्न संख्या फोर ए चल रही है। ओके, राजेश कह रहे हैं फोर का डी बिंदुसार, बिंदुसार देख लेते हैं। नहीं, आप लोग बिल्कुल गलत हैं। नागनंदा को जो है संस्कृत भाषा में हर्षवर्धन ने किया है, हर्षवर्धन ने किया है बच्चों, ठीक है। तो चलिए आप इसको नोट कर लीजिए कहीं पे। अगला प्रश्न आ गया है कि इसमें से कौन सी पुस्तक, which of the following books is based on astrology, ठीक है, एस्ट्रोलॉजी सबको ही पता है, ठीक है, तो एस्ट्रोलॉजी पे इनमें से कौन सी बुक जो है वो बेस्ड है? क्या वो रोमक सिद्धांत है, आर्यभट्टीय है, होरा शास्त्र है या ब्रह्म सिद्धांत है? चलिए बच्चों, विनय, कामिनी, राजेश फटाफट बताइए इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा बच्चों। एस्ट्रोलॉजी पे इनमें से कौन सी बुक है जो कि बेस्ड है? रोमक सिद्धांत, आर्यभट्टीय, होरा शास्त्र या फिर ब्रह्म सिद्धांत? चलिए कोई बात नहीं, ये जो बुक है वो है होरा शास्त्र। आप लोगों ने होरा शास्त्र तो पढ़ा ही होगा, जब आप लोग कुंडली उंडली मिलाते हैं तो उसमें होरा भी आता है, ठीक है, तो ये होरा शास्त्र वहीं से लिया गया है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, ठीक है। तुलुवा नरासा, ठीक है, Tuluva Narasa who ruled the Vijayanagar empire. Vijayanagar empire के बारे में सभी ने पढ़ रखा होगा मेरे हिसाब से, ठीक है, देखिए छोटी छोटी नॉलेज तो सभी के पास होगी, क्वेश्चन यहाँ पे डिस्कस किए जा रहे हैं कुछ ठीक ठाक, ठीक है। आज तो तुलुवा नरासा जिन्होंने विजयनगर एम्पायर के ऊपर जो है राज किया था, किस समय थे, जो समय काल था वो था चौदह सौ इक्यानवे से लेकर पंद्रह सौ तीन के आसपास का, ठीक है। बिलोंग टू विच डायनेस्टी, किस डायनास्टी से बिलोंग करते थे, किस वंश से बिलोंग करते थे, क्या वो संगम डायनास्टी थी, सलुवा, टुलुवा या फिर अराविडू? चलिए बच्चों बताइए। ओके, तुलुवा नरासा जो विजयनगर साम्राज्य के ऊपर चौदह सौ इक्यानवे से लेकर पंद्रह सौ तीन ईस्वी तक राज किया था जिन्होंने, वो किस वंश से थे? सिक्स का ए, ओके, संगम डायनास्टी कह रहे हैं विनय। चलिए देख लेते हैं, बिल्कुल नहीं, तुलुवा डायनास्टी के ही थे ये, ठीक है, बिल्कुल दिमाग नहीं लगाना था इस प्रश्न के लिए, ठीक है, तुलुवा डायनास्टी के ही थे ये। चलिए अगला प्रश्न देखें आज का, ठीक है, फेमस डायलॉग, ये बहुत आराम से क्वेश्चन कर लोगे सभी लोग। हमें लगता है कि यूपी बोर्ड में तो सभी लोगों ने इसको पढ़ रखा है और आईसीएसई बोर्ड में भी छोटे क्लासों में ये एक किताब बिल्कुल सभी ने पढ़ी थी। और अगर किताब के बारे में नहीं जानते हैं तो ये संवाद जरूर आप लोगों ने पढ़ा होगा एक कहानी के रूप में कि फेमस डायलॉग एक संवाद है, बहुत ही चर्चित है, नचिकेत और यम के बीच में, नचिकेता और यम के बीच में है। ये किसमें मेंशन्ड है? छंदोग्योपनिषद में, मुंडकोपनिषद में, कठोपनिषद में या फिर केनोपनिषद में? मुंडकोपनिषद के बारे में तो सभी लोग जानते होंगे, बहुत रिपीटेड क्वेश्चन में, बहुत रिपीटेड क्वेश्चन है मुंडकोपनिषद तो, ठीक है। चलिए फटाफट बताइए क्वेश्चन नंबर सेवन का यहां पर उत्तर क्या होगा? नचिकेत और यम के बीच में जो एक संवाद हुआ है यह किस उपनिषद में मेंशन्ड है? ओके, सेवन का ए छंदोग्योपनिषद, राजेश कह रहे हैं, विनय भी छंदोग्यो कह रहे हैं। चलिए देख लेते हैं ना, ये है कठोपनिषद में बच्चों, कठोपनिषद में ये इसके बारे में आपको जिक्र मिलेगा, ठीक है, कठोपनिषद में आपको इसके बारे में जो, जिक्र मिलेगा। हमें कमेंट सेक्शन में आप लोग ये बताइए कि कितने उपनिषद हैं हमारे यहाँ, कितने उपनिषद हैं, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत बड़ा प्रश्न है थोड़ा सा, दक्षिण भारतीय साहित्य के बारे में है। चलिए देख लेते हैं, दो प्रश्न है उसके बाद उसके चीज है, ठीक है। तो पहला कह रहा है कि इन सदर्न इंडिया, दक्षिण भारत में the ancient Indian writings were written in four Dravidian language. कहा जाता है कि प्राचीन भारत की जो कुछ भी लेख हैं वो लिखे जाते थे चार द्रविडियन भाषाओं में, ठीक है। द्रविडियन आप समझ रहे हैं सेंट्रल एशियन होते थे जो नोमैडिक थे, मंगोलिया उंगोलिया से होकर के आए थे, आर्यन यहाँ पे इंडो आर्यंस बनी थी, ठीक है। हमारी जो भारतीय अगर आप पढ़ाई देखेंगे, जो लिंग्विस्टिक्स देखेंगे तो वो डिवाइडेड है, ठीक है। ऑस्ट्रिक ऑस्ट्रेलियन है, ठीक है, फिर इंडो आर्यंस है, फिर उसके बाद आपकी ये द्रविडियन वाली है, ठीक है, और तिब्बतीन वाली है जो कि चाइनीज से थोड़ा मिलती जुलती है, तो कुछ ऐसी ही लैंग्वेजेस है, वो मैं किसी दिन क्लास ले लूंगा। अभी यहाँ पे क्या है कि दक्षिण भारत में एंशिएंट इंडियन राइटिंग जो थी, कहा जाता है कि प्राचीन भारत के जो लेख थे वो चार द्रविड़ीय भाषा में लिखा जाता थे, which developed their own script, जो अपनी खुद की स्क्रिप्ट और लिटरेचर डेवलप किए थे, विकसित किए थे, वो थी तमिल, तेलुगु, कन्नड़ और मलयालम। क्या ये बात सही है? पहली एक बात ये कह रहे हैं। दूसरा, Tamil is the oldest, Tamil is the oldest with literature dating back to early centuries. कह रहा है कि तमिल लैंग्वेज जो है सबसे पुरानी है, जो कि क्रिश्चियन एरा से इंडिकेट कर रही है। ये दिस डेवलप्ड, इसका इस ये जो है कब विकास की थी? During the three Sangam ages. कौन सी संगम एज थी? Assemblies of poets and writers, ठीक है, कवियों और लेख, लेखकों के समय में, हेल्ड ड्यूरिंग डिफरेंट टाइम। तो संगम जो हुआ करते थे, ठीक है, मतलब कह सकते हैं कि जो सभाएँ हुआ करती थी उनके समय में ये डेवलप की है, ठीक है। तो एक कथन आपके साथ ये है, एक कथन आपके समय में ये है, और तीसरा है कि बोथ ए और बी दोनों सही हैं या फिर कोई नहीं सही है। चलिए बताइए फटाफट बच्चों। एट का सी, एट का सी मतलब राजेश कह रहे हैं कि both A and B both are right. Okay let us check. बिल्कुल सही है बच्चों, बिल्कुल सही है आप लोग, बहुत बढ़िया। ये ज्ञान रखना भी बहुत ज़रूरी है। चलिए बहुत अच्छा लगा कि आपको इसके बारे में पता है। बंद हो जाओ, कोई बात नहीं। चलिए अगला प्रश्न देखिए। चंपा, बहुत बढ़िया प्रश्न है, महाजनपद का प्रश्न है, आप लोग फटाफट इसका बताइए उत्तर क्या होगा। बहुत सही कामिनी, बिल्कुल सही बेटा। Champa was the capital of which one of the following Mahajanapada in ancient India. कह रहा है कि चंपा जो है किसकी राजधानी थी? क्या वो अंग की थी? देखिए चारों यहाँ पर आपको जो मिल रहे हैं, चारों ही यहाँ सोलह महाजन जनपदों में से हैं, ठीक है। आपको बताना है कि अंग की राजधानी थी, मगध की राजधानी थी, वज्जी की राजधानी थी या काशी की राजधानी थी। फटाफट बताइए बच्चों, किसकी राजधानी थी? नाइन का ए कह रहे हैं। ओके बहुत बढ़िया, कामिनी बता रही हैं कि चंपा जो है वो अंग की राजधानी थी। चेक कर लेते हैं। अब बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है, अंग की राजधानी चंपा थी, ठीक है। और मगध इस पर जो है, मगध जो है अपने आसपास की जितनी भी टेरिटरी थी सब पर जो है वो अटैक करता है, जीतता है, ठीक है। और यही फिलॉसफी आपकी जो रहती है वो मैट्रिमोनियल एलियंसेस की रहती है आपके बिंबिसार की, हर्यंक वंश के। और उसके बाद अजात शत्रु भी यही करते हैं, लिच्छवी की राजकुमारी जो थी उससे शादी करते हैं वहाँ लिच्छव नरेश को हरा करके उनकी बहन से, ठीक है। बहुत बढ़िया विनय, अंग बिल्कुल सही है बेटा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। सातवाहन साम्राज्य की बात हो रही, सातवाहन डायनास्टी ये है कहां से ओरिजिनेट हुई थी? देखिए अब आपको बताना है कि सातवाहन जो वंश है ये कहां से इसका शुरुआत हुआ है, ठीक है, ये कहां से ओरिजिनेट हुआ है? क्या वो दक्षिण अरावली के दक्षिण से, विंध्या के दक्षिण से, सतपुड़ा के दक्षिण से या सतमोला के दक्षिण से? चलिए बताइए कहां से हुआ है बच्चा ये। बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोग बहुत सही उत्तर दे रहे हैं, ठीक है। एंशिएंट इंडिया पे आप लोगों की कमांड इससे पता चल जा रही है थोड़ी थोड़ी। एंशिएंट इंडिया की अगर हम बात करें तो बिल्कुल अगर चले आते हैं, ज़्यादा पुराने नहीं जाएंगे, दो दो लाख मिलियन नहीं जाते हैं, तो ढाई हज़ार से जो हम लोग पढ़ेंगे लगभग साढ़े सात सौ एडी तक जाएंगे, ठीक है। उसके बाद से मुगल काल शुरू हो जाता है, मुगल नहीं कहेंगे लेकिन मेडिवल इंडिया शुरू हो जाती है, ठीक है।
चलिए बहुत बढ़िया, नाइन का, नाइन का नहीं विनय, टेन का बी, टेन का सी, ओके बी देखते हैं। टेन का बी, टेन का बी विंध्या के दक्षिण से, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही है सातवाहन जो साम्राज्य है, बहुत अच्छे। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, which of one of the following statement is या आर करेक्ट। ठीक है, तीन यहाँ फिर बिल्कुल स्टेटमेंट वाले सवाल है। पहला कह रहा है कि 326 बीसी में अलेक्जेंडर ने भारत को इन्वेड किया, ठीक है। दूसरा अम्भी, ठीक है, अम्भी, अम्भी जो है वो राजा कहाँ का था, तक्षशिला का। इसने अलेक्जेंडर को वेलकम किया और उसके आदमियों को। क्या ये प्रश्न, क्या ये कथन भी सही है? तीसरा कथन है कि अलेक्जेंडर 332 बीसी में खत्म हो गया, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं राजेश बेटा, यहां गलत करो, मैं तो हमेशा कहता आया हूं, यहां गलत करो। चलिए ग्यारहवें प्रश्न का बताइए, तीन कथन आपके सामने है, चार ऑप्शन आपके सामने है। पहला कह रहा है कि सभी सही है, दूसरा कह रहा है कि केवल पहला तीसरा, तीसरा कह रहा है पहला दूसरा, और चौथा कह रहा है दूसरा तीसरा। चलिए फटाफट, इलेवन का सी, राजेश कह रहे हैं इलेवन का सी, मतलब पहला दूसरा केवल सही है। ओके, कामिनी भी कह रही है पहला दूसरा केवल सी है, ठीक है, पहला दूसरा केवल सही है, और बिल्कुल सही आप लोग, बिल्कुल बहुत अच्छा लगा, बहुत अच्छा खेल रहे हैं। इतिहास पे आप लोगों की पकड़ बहुत मजबूत है और हमेशा बनी रहे, ये जरूरी है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, whose achievements are recorded in the Allahabad pillar के इंस्क्रिप्शन में, ठीक है। इलाहाबाद का जो स्तंभ शिलालेख है जिसको भी कहते हैं, उसमें किसकी किसकी जो है अचीवमेंट्स जो है वो लिखी गई हैं, ठीक है। तो प्रश्न आगे आपके सामने कि इलाहाबाद का जो पिलर है, स्तंभ जो है, उसके जो शिलालेख है उसमें क्या क्या लिखा, किसके बारे में लिखा गया है, किसकी अचीवमेंट के बारे में, चंद्रगुप्त मौर्य के, समुद्रगुप्त के बारे में, विक्रमादित्य के या स्कंदगुप्त के बारे में। फटाफट बताइए बारहवें प्रश्न का उत्तर क्या होगा। इलाहाबाद का जो स्तंभ शिलालेख है, ओके, बारह का बी देख लेते हैं, बारह का बी, बारह का बी, तो दो लोग यहाँ बारह के बी को सपोर्ट कर रहे हैं। चलिए देख लेते हैं, और बिल्कुल ही सही है आप लोग, बहुत बढ़िया जानकारी आप लोगों की, बहुत अच्छा लग रहा है, अच्छे प्रश्न है और अच्छा जवाब है और बिल्कुल सही, ठीक है। आठवां, ये प्रश्न बहुत अच्छा, देखते हैं कौन बता पाएगा बिल्कुल इसको सही सही। आठवीं सेंचुरी में जो ट्रिपार्टाइट, जो त्रिकोण जो युद्ध चल रहा था, द्वंद्व चल रहा था, बिल्कुल साम्राज्य के लिए लड़ाई चल रही थी, तो ट्रिपार्टाइट पावर स्ट्रगल कहते हैं जिसको, वो किसके किसके बीच में थी? चोला राष्ट्रकूट और यादवों के बीच में, चालुक्य पल्लव और पांड्या के बीच में, चोल पांड्य और चालुक्य के बीच में, या चालुक्य पल्लव और यादवों के बीच में। चलिए बताइए इसका उत्तर क्या होगा। तेरहवां प्रश्न है, आठवीं सेंचुरी में त्रिकोण युद्ध चल रहा था सत्ता के लिए, ठीक है। ओके, तेरह का बी, चालुक्य पल्लव और पांड्या। चलिए और देख लेते हैं, विनय बताइए, कामिनी बताइए फटाफट, इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। तेरह का बी, राजेश और विनय दोनों लोग तेरह के बी को सपोर्ट कर रहे हैं। चलिए देख लेते हैं, बहुत सही, बहुत बढ़िया बेटा, बहुत अच्छे, बहुत अच्छा लग रहा है, आप लोग बहुत अच्छा खेल रहे हैं। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, question number fourteen, that would be okay. हाँ, who has given the treatise on the rule of Pandyan kingdom by Pandala, a daughter of Heracles, ठीक है। तो कह रहा है कि किसने एक ट्रीटी दी थी, किस पे, पांड्यन किंगडम पर रूल करने के लिए, बाय पांडला, ठीक है, जो कि एक, एक डॉटर ऑफ हरक्यूलिस, ठीक है। तो किसने दी थी बताइए, मेगस्थनीज ने, कौटिल्य ने, बाणभट्ट ने, एक ये लिखी गई है, ठीक है, बाणभट्ट ने या फिर कालिदास ने।
फोर्टीन का ए, ओके, मेगस्थनीज ने। चलिए देख लेते हैं। विनय बेटा बताइए, कामिनी बताइए फटाफट। और भी जो लोग हैं शांत मूक हैं, मूक मूक यहाँ दर्शक बने हुए हैं, वो कमेंट में अपनी मौजूदगी दर्ज करा सकते हैं, जिससे कि देखे जा सके कि उनकी जो बौद्धिक स्तर है वो कितना चल रहा है। कोई दिक्कत नहीं है, गलत और सही दो ही चीज़ होती हैं। मैं हमेशा से इसी बात को बोलता चला आया हूँ। कम से कम से कम यहाँ पर ये पता चल जाएगा कि आपके इतिहास का स्तर क्या है, ठीक है। तो 14 का बी, 14 का ए, 14 का सी, तीन उत्तर आ चुके हैं, देखते हैं किसका सही है। और 14 का ए, बिल्कुल बहुत बढ़िया राजेश, बहुत बढ़िया बेटा, आपका तो शायद भी बिल्कुल शायद सही हो गया। <laughs> चलिए कोई बात नहीं, बहुत बढ़िया खेल रहे हैं आप, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं 15 का। Who among the following wrote commentaries on Harshavardhan administration and the court life in Kannauj. कह रहा है हर्षवर्धन के जो प्रशासन और वहां की जो न्याय व्यवस्था थी, जो उनकी कोर्ट की लाइफ थी कन्नौज में, उसके बारे में उसकी जो कमेंट्री है वो किसने लिखी हुई है? अल्बेरूनी ने, फाह्यान ने, ह्वेनसांग ने या फिर इब्न बतूता ने? इब्न बतूता पे तो गाना भी बना हुआ है, वो कौन सा है? इब्न बतूता बगल में जूता, ऐसा कुछ करके है ना, ठीक है। तो फिफ्टीन क्वेश्चन का आप फटाफट यहाँ बताइए कि किसने कमेंट्री लिखी हुई है हर्षवर्धन के प्रशासन के ऊपर, उनकी कोर्ट लाइफ जो कन्नौज में थी, ठीक है। अल्बेरूनी, फाह्यान, ओके। फिफ्टीन, फिफ्टीन का बेटा आंसर क्या होगा? कामिनी आंसर ऑप्शन बताइए फटाफट, यहाँ पे ऑप्शन क्या होगा? हाँ फिफ्टीन का सी, ओके। विनय फिफ्टीन का बी, राजेश फिफ्टीन का से, आ, माजिद फिफ्टीन का सी, ह्वेनसांग, ओके। देख लेते हैं, तीन लोग उत्तर दे चुके हैं, चलिए ठीक है। और बिल्कुल सही, बिल्कुल सही माजिद, आपसे अपेक्षा नहीं थी लेकिन आपने सही उत्तर दिया, बहुत अच्छा लगा। आप करें कि आपका बौद्धिक स्तर बिल्कुल बढ़ता रहे, ठीक है बच्चा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब ब्लैक होल, ब्लैक होल तो आप लोगों ने बहुत बार सुन रखा है, चलिए आप हमें बताइए, अब ज्योग्राफी आ गई है। देखिए यहाँ पे एक ब्लैक होल जो है वो क्या होता है? एक कॉन्ट्रैक्टेड स्टार होता है जिसके अंदर इंटेंस ग्रेविटेशनल पुल होता है, ठीक है, समझ रहे बात हमारी आप। एक जैसे संकुचित जो तारा होता है जिसके अंदर बहुत ही ज्यादा गुरुत्वाकर्षण का जो है खिंचाव होता है, या फिर एक ऐसा स्टार होता है जिसके बहुत ही जो है निम्न जो सतही टेम्परेचर होता है, ताप होता है उसका, एक ऐसा स्टार होता है जिसमें कोई एटमॉस्फेयर नहीं होता, एक ऐसा तारा जिसमें कोई भी वायुमंडल नहीं होता है, या एक पल्सेटिंग स्टार होता है। कैसा होता है ये ब्लैक होल? हिंदी की क्लास बेटा बता नहीं सकते हैं, होगी जरूर, इस बात की आपको जो है गारंटी देते हैं। माजिद कह रहे हैं C, star with no atmosphere, okay. और कोई? 16 का सी, ठीक है, स्टार विद नो एटमॉस्फेयर। और कोई? अखिलेश हिंदी के छोड़ो, करंट पे आओ, हिंदी तो शाम को हो जाएगी बेटा। ओके 16 का ए, चलिए देखते हैं। और बिल्कुल सही है, कॉन्ट्रैक्टेड स्टार है, बिल्कुल सही है, एक संकुचित तारा है जिसके अंदर बहुत ही ज्यादा गुरुत्वाकर्षण का खिंचाव है। अब लोगों ने ब्लैक होल नहीं सुना है, शायद एक हिंदू माइथोलॉजी में मैंने सुन रखा है कि शायद उसमें ऐसा कुछ था, शनिदेव भी उसमें चले जा रहे थे, बहुत पुल था, हनुमान जी भी जा रहे थे, वो हनुमान जी लेकिन रोक लिए थे, अब मुझे याद नहीं आ रहा है वो थोड़ा, ठीक है। चलिए देख लेते हैं अगला प्रश्न, सीरियस, ठीक है, सीरियस आप लोगों ने बहुत बार सुना है, द ब्राइटेस्ट स्टार है, ठीक है, outside of the solar system, इसको और किस नाम से जानते हैं?
देखिए आपको यहाँ पर एक दो बात पता चली, सीरियस जो है सबसे ब्राइटेस्ट स्टार है आउटसाइड द, हमारे सौरमंडल के बाहर का सबसे चमकीला क्या है यहाँ पर स्टार है। इसको और किस नाम से जानते हैं? Cat star, dog star, fox star या लायन स्टार? चलिए बताइए 17 का उत्तर क्या होगा बच्चों? ओके, मी बी डॉग स्टार। चलिए माजिद बता रहे हैं डॉग स्टार है, ठीक है। और लोग, राजेश, हाँ विनय कह रहे हैं 17 का बी, ओके डॉग स्टार। चलिए देख लेते हैं, बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही, डॉग स्टार बिल्कुल सही है। चलिए बहुत बढ़िया, अगला प्रश्न देखते हैं आज का। पारसेक, ये तो बहुत आसान सवाल है। पारसेक जो है किसकी यूनिट है मापने की? Parsec is the unit of measurement of density of star, तारों का घनत्व, या फिर एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस है, ठीक है, या फिर ब्राइटनेस हो, होती है हेवनली बॉडीज की, या फिर orbital velocity of giant stars. चलिए बताइए, मुझे लगता है इस प्रश्न को आप लोग गलत नहीं करेंगे, पारसेक को बिल्कुल आप लोग बहुत पढ़ चुके हैं इसके बारे में, पारसेक तो गलत कर ही नहीं सकते आप लोग। ओके, 18 का बी, एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस होती है पारसेक, राजेश कह रहे हैं। ओके, कामिनी कह रही है 18 का D, Uma Shankar Singh. Okay, ANURAG SIR बहुत अच्छा, ओके ओके ओके, ठीक है ठीक है ठीक है, धन्यवाद धन्यवाद। चलिए पारसेक तो आप 18 का डी और 18 का बी देख लेते हैं क्या होता है यहाँ पे। एस्ट्रोनॉमिकल डिस्टेंस होती है बेटा, इसको तो गलत आप लोग बिल्कुल ही मत करिए। पारसेक आप लोग इलेवेंथ में जिसने भी फिजिक्स ले रखी होगी उसको बिल्कुल पता होगा, और इलेवेंथ की फिजिक्स छोड़ दीजिए, नाइन्थ में फिजिक्स जब से स्टार्ट होती है साइंस जो है विघटन हो जाता है उसका फिजिक्स केमिस्ट्री बायो में, तो फिजिक्स जैसे ही आती है तो आप लोगों को एस्ट्रोनॉमी जब आप भी पढ़ रहे होंगे सोलर सिस्टम में तो आपको बिल्कुल पता चलता रहता होगा कि यहाँ पर जब आप काउंट करते हैं कि अर्थ से उसकी दूरी कितनी है, अर्थ से सन की दूरी कितनी है, अर्थ से किसी प्लैनेट की दूरी कितनी है, तो आप लोगों को उसमें पारसेक में ही बताया जाता है, लाइट ईयर में बताया जाता है, ये सारी यूनिट्स होती है थोड़ी, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Which one of the not, uh, which of the following is not related to solar system? Solar system, सौर मंडल से यहां पर किसका जो है, uh, थोड़ा भी संबंध नहीं है, नाता नहीं है। क्या वो स्मॉल प्लेनेट है, कॉमेट है, प्लेनेट है या फिर नेबुला है? चलिए बताइए यहां पर। कोई बात नहीं, हिंदी इंग्लिश की मिस्टेक से प्रॉब्लम हो रहा है, ठीक है, अगली बार से ये नहीं होगा आपके साथ, और यही मैं प्रयास कर रहा हूं कि हिंदी में बिल्कुल समझाता रहूं। देखिए यहाँ पे क्या है कि कह रहा है प्रश्न आपसे कि यहाँ सौर मंडल से इन चारों में किसका संबंध नहीं है, क्या वो छोटे प्लेनेट है, क्या वो कॉमेट है, क्या वो प्लेनेट है या फिर नेबुला है। चलिए 19 का D, okay nebula, nebula Majid भी कह रहे हैं, राजेश भी कह रहे हैं, देख लेते हैं, बिल्कुल भी सही है, बिल्कुल सही, बहुत बढ़िया बेटा, नेबुला है, ठीक है, नेबुला है। नेबुला आप लोग थोड़ा डीप में देख लीजिएगा, नहीं तो ज्योग्राफी की क्लास जब मैं लूंगा तो आपको बता दूंगा कि नेबुला क्या चीज होती है, ठीक है, क्योंकि आप जो है जब फॉर्मेशन पढ़ेंगे, चाहे प्लेनेट का पढ़ें चाहे सन का पढ़ें, तो अब आपको नेबुला के बारे में बिल्कुल जानकारी हो जाएगी कि नेबुला क्या चीज़ था, ठीक है। फिर वहाँ आप लोगों को वैगनर की थ्योरी, बहुत सारी जो ज्योग्राफिकल थॉट्स होते हैं फिजिकल फॉर्मेशन के लिए, वो आपको पढ़ने पड़ेंगे। Which one of the following planets take the same number of the days for rotation, ठीक है, तो आपको बताना है कि रिवॉल्यूशन और रोटेशन के लिए, यहाँ रिवॉल्यूशन चला गया है, दिख नहीं रहा है, शायद हो सकता है स्क्रीन से बाहर हो गया, आपको बताना है कि यहाँ पर कौन सा ऐसा जो ग्रह है वो रोटेशन, रोटेशन मतलब होता है spinning on its own axis, ठीक है, और रिवॉल्यूशन होता है कि किसी चीज के अराउंड, किसी और बॉडी के अराउंड आप रिवॉल्व कर रहे हैं। तो कौन सा ऐसा प्लेनेट है जो दोनों के लिए सेम नंबर ऑफ डेज लेता है? क्या वो मार्स है, वीनस है, मरकरी या जुपिटर? ओके, माजिद का आंसर आ गया है, माजिद कह रहे हैं वीनस है, ठीक है, बहुत बढ़िया। राजेश कह रहे हैं कि वीनस है, चलिए देख लेते हैं, बिल्कुल ही सही, वीनस। वीनस को हिंदी में क्या कहते हैं? शुक्र कहते हैं, ठीक है, वीनस को शुक्र कहते हैं, ब्राइटेस्ट स्टार है हमारे सोलर सिस्टम का, ठीक है, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया बच्चों। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Which why stars look more in west than east. Question कह रहा है कि तारे जो होते हैं वो हमें पश्चिम में पूर्व की अपेक्षा ज्यादा क्यों दिखाई देते हैं, आप बताइए। देखिए इसका हिंदी रूपांतरण यही है। बहुत बढ़िया कामिनी बेटा, 21वें सवाल पे आप आ जाइए। क्वेश्चन कह रहा है कि वाई स्टार्स, तारे जो है पश्चिम में पूर्व की अपेक्षा ज्यादा क्यों दिखाई देते हैं। ऑप्शंस आपके सामने हैं। ब्रह्मांड जो है वो <clears throat> पूर्व से पश्चिम की ओर, पूर्व से पश्चिम की ओर मूव कर रहा है, इसलिए धरती जो है ये सूर्य की परिक्रमा लगा रही है इसलिए, या धरती जो है वो पूर्व से पश्चिम की ओर मूव कर रही है इसलिए, या धरती जो है पश्चिम से पूर्व की ओर मूव कर रही है इसलिए। चलिए बताइए। ओके, माजिद सेइंग कि सी, 21 का सी, अर्थ जो है वो ईस्ट टू वेस्ट मूव कर रहा है इस वजह से, ठीक है, बहुत बढ़िया। ओके, कामिनी सिंह डी, अर्थ जो है वेस्ट टू ईस्ट मूव कर रहा है, बिल्कुल सही, अर्थ जो है वेस्ट टू ईस्ट मूव कर रहा है, बिल्कुल सही है, यही रीजन है कि <clears throat> हमें वेस्ट की तरफ तारे जो है ज्यादा दिखाई देते हैं, ठीक है। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। अगला प्रश्न देखते हैं। स्टेट, अब देखिए दंडकारण्य, दंडकारण्य तो आप लोगों को पता ही होगा, राम जी के समय में दंडकारण्य जंगल था, ठीक है। तो दंडकारण्य प्रोजेक्ट जो है इसके अंतर्गत कौन-कौन से राज्य आते हैं, ठीक है। उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश और तमिलनाडु, उड़ीसा, मध्य प्रदेश या और आंध्र प्रदेश, या फिर केरल, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश। दंडकारण्य प्रोजेक्ट तो आपको पता ही होगा, उसमें जो है आपको बताना है इन चारों में कौन सा ऑप्शन बिल्कुल सही है। ओके, विनय कह रहे हैं 22 का ए, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक दंडकारण्य प्रोजेक्ट के लिए। चलिए देख लेते हैं, नहीं सी है बेटा, उड़ीसा, मध्य प्रदेश और आंध्र प्रदेश। उड़ीसा, ये, ये, ये देख लीजिए आप लोग, बिल्कुल दिमाग में बैठा लीजिए, ठीक है। हाँ नहीं नहीं बेटा, कामिनी बेटा 22 का डी नहीं है, ठीक है। Rajesh, it is not 22 D, it is C. Okay, Orissa, Kerala कहाँ पहुंचाई दे रहे हो भाई तुम लोग, बिल्कुल ऑप्शन भी तो देख लो, केरल, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश। ऋष्यमूक पर्वत भी तो भी आएगा दंडकारण्य के बाद, ऋष्यमूक पर्वत आएगा अरण्यकांड में, उसके बाद तो केरल वेरल पहुंचा दोगे, तमिलनाडु। केरल गए भी थे कि नहीं गए थे राम जी? कोई दंडकारण्य का अगर आप रेफरेंस देखो तो सीधे रामायण में आ जाया करो, चाहे वाल्मीकि वाली देखो, कंबन की देखो, चाहे फिर तुलसीदास की रामचरितमानस देख लो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं।
First, the first shore based integrated steel project जो है इंडिया में, ये कहां पर मतलब बनाया गया, ठीक है, पहला शोर बेस्ड, ठीक है, शोर मतलब समझ पा रहे किनारे पे, ठीक है, तो इंटीग्रेटेड, ठीक है, संगठित जो है स्टील का प्रोजेक्ट भारत में, ये कहां पर आया? एर्नाकुलम में, तूतीकोरिन में, विशाखापत्तनम में या फिर मैंगलोर में? पहला। चलिए सभी लोग बताइए हमको इसका उत्तर क्या होगा फटाफट। ओके 23, बहुत बढ़िया सवाल है ये। हाँ 23 का ए, ओके, शायद पे तो राजेश बेटा तुम्हारा सही निकल जाता है, तुम्हारा शायद बड़ा खतरनाक है एर्नाकुलम में। ओके चलिए देख लेते हैं। नो, इस बार गलत हो गया, विशाखापत्तनम है, ठीक है, विशाखापत्तनम है द शोर बेस्ड प्रोजेक्ट जो है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब ये आसान होगा आप लोगों के लिए, थोड़ा समझना पड़ेगा, बस आप आराम से देखिएगा। द इंडो गैंगेटिक प्लेन, ठीक है, इंडो गैंगेटिक प्लेन्स जो हैं इंडिया की, वो फर्टाइल क्यों हैं, ठीक है, उपजाऊ क्यों हैं? पहला है कि जहां पर जो है भारी और समय से जो है रेन होते हैं और जंगल हैं। दूसरा है यहाँ पर जो एलुवियल सॉइल हैं, जो नदियां लेकर के आती हैं कहाँ से, पहाड़ों से, या फिर जो यहाँ के जो किसान हैं वो बहुत ही मेहनत करते हैं फार्म्स के ऊपर, अपने खेतियों पर, ठीक है, पीढ़ियों से करते चले आ रहे हैं। और यह चौथा है कि यहाँ पर जो है बेहतर जो है सिंचाई की व्यवस्था है। चलिए बताइए माजिद, ये चौबीसवें का है बेटा या फिर तेईसवें का है जो सी आप बता रहे हैं? क्वेश्चन का आप नंबर जरूर मेंशन किया कीजिए ऑप्शन के पहले। ओके 24 का D, better irrigation facilities, alluvial soil कह रही हैं कामिनी, ठीक है। चलिए देख लेते हैं, माजिद बेटा बताओ क्या होगा इसका? ओके बी, बहुत बढ़िया। एलुवियल, देखिए ये बहुत आसान सवाल था राजेश, आपको गलत करने की जरूरत नहीं पड़ी। कहां से सिंचाई की व्यवस्था आपने बता दी, सिंचाई की व्यवस्था भी पता है आपको क्या होती है, मतलब सिंचाई की व्यवस्था कैसे कैसे हमारे यहाँ बनी हुई है, कहाँ पर नदी नाले हैं, कहाँ पर कुओं से हो रही है, कहाँ पर क्या हैंडपंप से कर रहे हैं, कहाँ पर ट्यूबवेल से कर रहे हैं, ये चीज़ें पता है? हाँ ठीक है, गलती हो गया, कोई बात नहीं। पच्चीसवें सवाल पे आ गए हम आपके मल्टीपर्पज, ठीक है, बहुउद्देशीय प्रोजेक्ट जो है, जो irrigating maximum area in India. लो अब बताओ कौन सा ऐसा मल्टीपर्पज प्रोजेक्ट है जो इरिगेट कर रहा है मैक्सिमम एरिया भारत में, जो सब सर्वाधिक क्षेत्रफल को जो सिंचाई के लिए कर रहा है, वो कौन सा बहुउद्देशीय प्रोजेक्ट है? क्या वो ब्यास का है, क्या वो भाखड़ा नांगल, क्या वो दामोदर घाटी का है या फिर हीराकुड का है? ठीक है, वैकेंसी बेटा आ, आने वाली है, उम्मीद कर रहे हैं कि फरवरी आखिरी नहीं तो मार्च में तो उम्मीद है आ ही जानी चाहिए। जहां तक 25 का डी हीराकुड कह रहे हैं, विनय कह रहे हैं, हाँ आएगी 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 श्योर आएगी। राजेश 25 का सी दामोदर वैली, ओके। चलिए विनय से माजिद का आ गया, राजेश का आ गया, और विनय वैकेंसी के बारे में बाद में देखना। Okay 25 B Bhakra Nangal, okay 25 D देखते हैं। हीराकुड बिल्कुल सही है माजिद, बिल्कुल सही है आप, हीराकुड जो है बिल्कुल ही सही है, ठीक है।
चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Among the following climatic factors, ठीक है, क्लाइमेटिक फैक्टर्स में आपको बताना है कि इसमें which one has the least effect on a terrestrial ecosystem. इन जो ये आपको जो क्लाइमेटिक फैक्टर्स दिए हुए हैं इनमें से जो है किसका जो है सबसे कम प्रभाव होता है टेरेस्ट्रियल इकोसिस्टम के ऊपर, टेम्परेचर वेरिएशन का, विंड का, कंडीशन ऑफ लाइट का, या फिर अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर का। किसका होता है कम प्रभाव, किसका होता है? ओके, 26 का डी, अवेलेबिलिटी ऑफ वाटर का सबसे कम प्रभाव होता है। चलिए देख लेते हैं बाकी सभी लोग क्या उत्तर बताना चाहेंगे आप लोग। ओके, 26 का ए देख लेते हैं, यह है विंड का बेटा, विंड का होगा, ठीक है। चलिए ये विंड का है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। Soil is eroded heavily due to deforestation, सबको पता है ये, ठीक है। सॉइल सबसे ज्यादा इरोड कैसे होती है? डिफॉरेस्टेशन, सबको ही पता है यहाँ पर। तो it affects the flowing of surface water badly, तो जो सतह का पानी है उसके बहने में ये, अ, जो बहुत ज्यादा बहना खराब होता है उसको ये अफेक्ट करती है। फिर क्या होता है कि which of the following is badly affected by these causes, क्या सबसे ज्यादा इफेक्ट होता है बताइए बच्चों? जो डिफॉरेस्टेशन की वजह से सॉइल इरोजन हो रहा है और जिसकी वजह से सरफेस वाटर जो है, देखो समझ लो बात को, डिफॉरेस्टेशन की वजह से सॉइल इरोजन हो रहा है, मृदा अपरदन हो रहा है, ठीक है, और उसकी वजह से क्या होता है, जो सरफेस वाटर इजीली फ्लो करता है उसको इफेक्ट कर रहा है। तो बताना है आपको कि यहाँ ये जो चार चीजें हैं उनमें सबसे ज्यादा कौन सी चीज इफेक्ट हो रही है, क्या वो मानव संसाधन है, क्या वो इकोलॉजिकल सिस्टम है, क्या वो क्लाइमेट है, या फिर लोकल प्लांट्स हैं, बताइए। बात आपको समझ में आ गई। Deforestation leading to soil erosion and soil erosion causing the surface water to flow badly. So what is the four, uh, out of this four things which is badly affected by, by the surface water flowing badly? हाँ, 27 का C, 27 का B. Okay, I am getting 27 का C, that is climate, 27 का B, ecological system. Let me see. Okay Rajesh, you are right, ecological system. देखो बेटा, पारिस्थितिकी पे ही तो सबसे ज्यादा, देखिए पारिस्थितिकी चीज ही ऐसी होती है, ठीक है, इकोसिस्टम ही तो क्या है, interaction between the living and non living organism within a surrounding, इसको इकोसिस्टम कहते हैं, ठीक है। तो वो सबसे ज्यादा ही इफेक्ट होगा, उसके अंदर बायोटिक और अबायोटिक कंपोनेंट्स आपके होते ही होते हैं, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, अगला प्रश्न देखते हैं। What is the ecological system integrating all living beings and their relationship. अब आपको बताना है कि, आ, उस इकोलॉजिकल सिस्टम को क्या कहते हैं जो इंटीग्रेट करता है, जो संगठित करता है किनको, लिविंग बीइंग्स को और उनके संबंधों को, सभी लिविंग बीइंग्स को, ठीक है, और उनके संबंधों को। क्या वो टोटल वाइल्ड लाइफ है, ठीक है, बायोस्फीयर है, लिथोस्फीयर है, हाइड्रोस्फीयर है। चलिए बताइए उस इकोलॉजिकल सिस्टम का नाम बताइए जो इंटीग्रेट करता है सभी तरह के लिविंग ऑर्गेनिजम्स को और उनके संबंधों को, ठीक है। चलिए बताइए फटाफट।
विनय, राजेश, माजिद, कामिनी, हाँ राजेश 28 बी बायोस्फीयर, ओके। चलिए मैं देख लेता हूं इस प्रश्न का उत्तर क्या होगा। बिल्कुल बिल्कुल सही है, बायोस्फीयर, बायोस्फीयर बिल्कुल सही है, ठीक है। नहीं नहीं बेटा, बिल्कुल टोटल वाइल्ड लाइफ नहीं होगा, ठीक है, इसका टोटल वाइल्ड लाइफ नहीं होगा, वाइल्ड लाइफ नहीं होगा। चलिए चलिए <clears throat> ये बहुत प्यारा सवाल है, आप लोगों ने सुना भी नहीं होगा शायद मेरे हिसाब से। आपको बताना है सेक्रेटेरिएट जो बना हुआ है, सेक्रेटेरिएट जो है कॉन्फ्रेंस ऑन बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी पे, ठीक है, जैव विविधता का जो सम्मेलन होता है उसका सचिवालय कहाँ बना हुआ है? लंदन में है, इटली में है, मॉन्ट्रियल में है या फिर टोरंटो में है? चलिए बताइए, जो जैव विविधता का जो सम्मेलन है उसका सचिवालय कहाँ बना हुआ है? लंदन, इटली, मॉन्ट्रियल या फिर टोरंटो? फटाफट बच्चों बताइए कहां पर यह बना हुआ है। Okay, Toronto, Rajesh is saying Toronto. और कोई इस प्रश्न का उत्तर बताइए, और क्या होगा इसका बेटा? चलिए देख लेते हैं। इसका उत्तर है मॉन्ट्रियल, ठीक है, मॉन्ट्रियल इसका सही उत्तर है। आप इसको नोट कर लीजिए कहीं पे, अगर आप लोग इसके कम अक्रॉस नहीं हुए हैं, ठीक है, शायद, और उसमें कोई दिक्कत नहीं है, चीज़ें जो नहीं हो उसको आप नोट करते चलिए, ये आप लोगों के लिए भी हितकर होता है, ठीक है, कोई बात नहीं। चलिए ये प्रश्न आप बताइए, ये बहुत बढ़िया सवाल है, अल्बीडो के ऊपर बेस्ड है। अल्बीडो, अल्बीडो वैल्यूज आप लोगों के लिए थोड़ा नया होगा। The correct sequence in decreasing order of the albedo values of the ecosystem. पारिस्थितिकी में घटते हुए क्रम में अल्बीडो के जो मान होते हैं उसके क्रम में आपको आंसर देना है कि यहाँ पर अल्बीडो का मान सबसे ज्यादा किसका होगा, जो ये वेजिटेशन के टाइप है, ठीक है बेटा, सारे ही यहाँ पर किसके टाइप्स हैं, वे, वेजिटेशन के टाइप्स हैं, वेजिटेशन का टाइप्स है, वेजिटेशन का टाइप है। तो टाइगा है, ट्रॉपिकल एवरग्रीन है, ट्रॉपिकल डेसिडस है और टुंड्रा है, ठीक है। आपको ये पता होना चाहिए कि जैसे आप ये ग्लोब देख रहे हैं, ये बहुत गंदा सा ग्लोब बन गया, ठीक है, तो ये हो गया आपका एन, ये हो गया एस, ठीक है, ये आपका जीरो डिग्री इक्वेटर चल रहा है, तीस डिग्री तीस डिग्री ऊपर नीचे चलेगा, फिर ये साठ डिग्री, ये साठ डिग्री चला जाएगा, ठीक है। तो ये आपका ट्रॉपिकल जोन होता है, ये टेम्परेट जोन हो जाता है, और ये आपको तो प्रेजेंट पता ही है, ठीक है। तो अब आपको ये पता होना चाहिए कि जो ये अल्बीडो की वैल्यूज होती हैं ये कहाँ पर ज़्यादा होती हैं, कहाँ पर कम होती है। अल्बीडो की वैल्यू सबसे ज़्यादा होती है कहाँ पर, पोल्स पे। तो पोल्स कहाँ है, ऊपर नीचे, मतलब वहाँ पर सबसे ज़्यादा ठंडा होगा, और ठंडा होगा तो वहाँ क्या होगा, टुंड्रा, ठीक है, ठीक है, टुंड्रा होगा, ठीक है। तो अब आपको बताना, देखिए पहला तो आपका टुंड्रा हो जाएगा, मतलब four will be the one, okay. अब उसके हिसाब से आप थोड़ा बताइए कि क्या चीज़ यहाँ पर होगी, ठीक है। चलिए बताइए, राजेश कह रहे हैं तीस का ए, ए नहीं होगा बेटा, हाँ तीस का सी, ओके देख लेते हैं, बिल्कुल सही है। सबसे पहले टुंड्रा होगा, आपको मैच करना था। टुंड्रा के बाद जो होगा आपका टाइगा आ जाएगा, टाइगा के बाद आपका आएगा ट्रॉपिकल डेसिडस और उसके बाद आएगा ट्रॉपिकल एवरग्रीन। जिसको ये क्वेश्चन नया लग रहा है आप इसको नोट कर लीजिए। वेजिटेशन का सवाल है, वेजिटेशन किसके इकोसिस्टम में किस पे, एल्बिडो वैल्यूज की। तो सबसे जो ज्यादा एल्बिडो वैल्यू होगी, 0.2 के बराबर होती है एल्बिडो की वैल्यू, वो होती है टुंड्रा की। उसके बाद आ जाती है आपकी टाइगा की, 0.15 के अराउंड है, फिर ट्रॉपिकल डेसिडस 0.0 समथिंग है, और फिर ट्रॉपिकल एवरग्रीन की होती है, ठीक है। टुवर्ड्स द इक्वेटर आते समय एल्बिडो की वैल्यू जो होती है वो सबसे कम हो जाती है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब आ जाते हैं, देखिए पॉलिटी के कुछ सवाल हैं। आर्टिकल तीन सौ उनसठ जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन का ऑथराइज करता है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया को सस्पेंड करने के लिए राइट को, जो मूव कर सकता है कोर्ट को for the enforcement of fundamental right. तो आप बताइए यहाँ पे आर्टिकल तीन सौ उनसठ क्या करता है बच्चों? चार ऑप्शन आपके सामने यहाँ पर हैं, ठीक है। नेशनल इमरजेंसी को यहाँ पर सस्पेंड करने की बात कर रहा है, ठीक है। Failure of constitutional machinery in states, financial emergency या फिर कोई भी नहीं। बहुत प्यारा सवाल है, तीन सौ उनसठ, तीन सौ साठ, तीन सौ छप्पन, तीन सौ बावन, तीन सौ अड़सठ सबको पता होगा। पॉलिटी के जानकार यहां बहुत अच्छा उत्तर दे सकते हैं। ओके, ए राजेश कह रहे हैं नेशनल इमरजेंसी को, देख लेते हैं क्या सही उत्तर है ये। बाकी लोग मूक दर्शक हो गए क्या? शांत क्यों हो जाते हो भाई? आप लोगों को बिल्कुल निरंतर उत्तर देते रहना होना चाहिए। चलिए बिल्कुल नेशनल इमरजेंसी, ठीक है, तीन सौ बावन, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न, बिल्कुल सही है कामिनी बेटा, आप भी सही है। बत्तीसवां सवाल देखते हैं, बहुत प्यारा सवाल है आपका। The correct chronological order of the formation. अब देखिए स्टेट रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट आया था आपका 1956 में, ठीक है, राज्य का पुनर्गठन आयोग जो बना था या फिर अधिनियम आया था 1956 में। तो अब आपको बताना है उसी के क्रोनोलॉजिकल ऑर्डर में, कालानुक्रम क्रम, ठीक में, कि अब हरियाणा, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश और नागालैंड में जो क्रम था वो क्या था, सबसे पहले कौन बना, सबसे आखिरी कौन बना चारों में। चलिए बताइए, आप अरेंज करिए फटाफट। Okay, Majid saying D, Nagaland, Haryana, then Sikkim and then Arunachal Pradesh. Okay, बहुत सही, बहुत सही, ठीक है। नागालैंड बना 1963 में, हरियाणा आया 1966 में, सिक्किम आया 1975 में और अरुणाचल प्रदेश आया 1987 में। जिसको नहीं पता वो नोट भी कर सकता है, ठीक है। तो ये था क्रम आपका, बिल्कुल बिल्कुल सही है, सही है। राजेश तुम्हारा तो आधा क्वेश्चन शायद में ही निकल रहा है। और देखो तीन में दो एक्यूरेसी मतलब छियासठ दशमलव छः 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 बार लगा लो आप छः के ऊपर, ठीक है। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं। The speaker of the Lok Sabha, अब पॉलिटी का क्वेश्चन है माजिद, भाग मत जाना बेटा यहां से।
फेवरेट सब्जेक्ट है आपका। चलिए बाकी लोग भी अपना एंजॉय करिए इस क्वेश्चन को, बहुत प्यारा सवाल है, देखते बता पाते हैं कि नहीं आप लोग, ये नहीं बता पाएंगे मेरे हिसाब से। The speaker of the Lok Sabha, Lok Sabha का जो स्पीकर है, can ask a member of the house, ठीक है, सदन के किसी एक सदस्य से कह सकता है टू स्टॉप स्पीकिंग, चुप रहने के लिए कह सकता है, and let another member speak, और उसको चुप करके कहे कि तू दूसरा सदस्य अब बोलेगा। तो इस जो फेनोमेना है, इस प्रक्रिया को क्या कहते हैं? Crossing the floor, yielding the floor, point of order या कॉलिंग अटेंडेंस मोमेंट्स मोशन। बताइए फटाफट बताइए क्या होगा इसमें। क्रॉसिंग फ्लोर होगा, यील्डिंग फ्लोर होगा, पॉइंट ऑफ ऑर्डर होगा या कॉलिंग अटेंशन मोशन होगा? ओके माजिद बता रहे हैं बी। बाकी लोग, राजेश, हाँ 33 का सी, पॉइंट ऑफ ऑर्डर कह रहे हैं आप। चलिए देख लेते हैं। बहुत सही माजिद बेटा, यील्डिंग द फ्लोर बिल्कुल सही है, आप बिल्कुल सही हैं यहाँ पर, उम्मीद नहीं थी लेकिन बहुत बढ़िया खेल रहे हैं आप। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। बहुत बढ़िया, एक और सवाल आ गया, अब ये संविधान संशोधन के ऊपर है, बहुत बढ़िया सवाल है। बाय विच, किस संविधान संशोधन अधिनियम के तहत लोकसभा की जो सीटें थी वो 525 से 545 की गई? अभी सबको ये पता है ना कि 545 है हमारे यहाँ लोकसभा की सीटें, ठीक है। तो आपने ये बताना है कि 545 किस संविधान संशोधन के तहत की गई थी। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया माजिद, नहीं रोने की जरूरत नहीं है बेटा, आप बता रहे हैं ये अच्छी चीज हमारे गौरव का विषय है, ठीक है। क्या वो बयालीसवां संशोधन, बीसवां संशोधन था, क्या वो बयालीसवां था, क्या वो चौवालीसवां था, या फिर, या फिर वो इकतीसवां था? फटाफट इस प्रश्न का भी उत्तर दीजिए, रोइए मत बिल्कुल, बहुत बढ़िया, अच्छा लग रहा है देख करके। सभी लोग, राजेश कह रहे हैं ए, ओके, बयालीसवां, अभिषेक कह रहे हैं बयालीसवां था। अभिषेक आ गए, स्वागत है बेटा आपका, ठीक है। 34 का ए, इकतीसवां कह रहे हैं, चलिए देख लेते हैं। 31, बिल्कुल बिल्कुल सही है। पॉलिटी में जानकारी बहुत बढ़िया है माजिद की, बहुत बढ़िया बेटा। Thirty first, uh, constitutional amendment act है, ठीक है। आप ये बताइए, चलिए इस प्रश्न के अधीन हम एक और प्रश्न पूछ लेते हैं आपसे कि जो हमारा प्रियम्बल है, प्रियम्बल वो कभी अमेंड हुआ है? कभी अमेंड हुआ है हमारा प्रियम्बल? अब हमें कमेंट सेक्शन में बताइएगा, अगर अमेंड हुआ है तो कौन सा कॉन्स्टिट्यूशनल अमेंडमेंट एक्ट था वो। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। पहला, the first backward class commission was appointed in 1953, ठीक है। पहला बैकवर्ड, ठीक है, पिछड़ा जो वर्ग का जो आयोग था वो कब गठित हुआ था? वह, अ, अपॉइंट हुआ था 1953 में। किसकी चेयरमैनशिप में, किसकी अध्यक्षता में? दीपक कटोले, एस के खरवेंथन या फिर काका कालेकर या फिर शकील उल जमान अंसारी के। चलिए बताइए यहां पर, दीपक कटोले, एस के खरवेंथम, काका कालेलकर या फिर शकील उल जमान अंसारी। हाँ हुआ, ओके ओके, बिल्कुल बिल्कुल बेटा, तो हुआ तो है ही है। किसकी अध्यक्षता आपको बतानी है राजेश, किसकी अध्यक्षता में हुआ ये बताना है।
ये हुआ, ये तो प्रश्न पहले ही बता दे रहा है आपसे। पैंतीस का सी राजेश कह रहे हैं। ओके, काका कलेलकर के, ठीक है, देख लेते हैं। बाकी लोग, बाकी लोग अपना रुझान दीजिए। देखिए पॉलिटी का सवाल है, पॉलिटी एक ऐसा डायनामिक आज से मतलब बहुत ही डायनामिक सब्जेक्ट है और बहुत ही इंटरेस्टिंग हो गया है आज के युवाओं के लिए। पैंतीस का सी, ओके, काका कलेलकर, कामिनी भी यही बात बोल रही हैं। ओके, माजिद भी थिंक करने लग गए हैं, सी कह रहे हैं। चलिए देख लेते हैं, बहुत सही, काका कलेलकर सी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, छत्तीसवां सवाल होगा जो कि आज का। आगे बढ़ जाओ, हाँ ठीक है। Office of the prime minister, ठीक है, ऑफिस जो होता है, जो पीएमओ ऑफिस है, वो क्या है? ये कोरोनेशंस पर रेस्ट करता है, या पार्लियामेंट ने इसको बनाया है, या फिर संविधान ने इसको बनाया है, या फिर सही है? चलिए बताइए इसको। PMO, prime minister office, rest on coronations, created by the parliament, created by the constitution, या ऑल ऑफ द अबव। छत्तीस का D, all of the above. Okay, बहुत अलग आंसर है, चलिए कोई बात नहीं, बाकी देखते हैं। माजिद, राजेश, अभिषेक, विनय, टेक्निकल सौरभ सर हिंदी में बताओ। हम ये पूछ रहे हैं कि ये जो ऑफिस है प्राइम मिनिस्टर का, प्रधानमंत्री जी का भारत के, ये कोरोनेशंस पर मतलब जैसे एक हिरार्की होती है वो चली आती है, या फिर इसको जो है संसद ने बनाया है, या संविधान ने बनाया है, या फिर उपरोक्त सभी। छत्तीस का डी राजेश भी कह रहे हैं। चलिए देख लेते हैं, इसको संविधान के तहत बनाया गया है, इसको संविधान के तहत बनाया गया है, ठीक है। चलिए कोई बात नहीं, गलतियां होती हैं, ठीक है। चलिए अगला देखते हैं, आ जाओ प्रश्न। हाँ, भारत का जो प्राइम मिनिस्टर होता है बच्चों, ठीक है, बहुत छोटे सवाल हैं ये पॉलिटी के, और अब आपने बताना है कि जो भारत का प्रधानमंत्री होता है ये कैसा होता है, इलेक्टेड होता है, सिलेक्टेड होता है, नॉमिनेटेड होता है, या फिर अपॉइंटेड होता है, क्या होता है ये? बहुत छोटा सवाल, बहुत गंभीर सवाल। हाँ, संविधान के तहत, बहुत बढ़िया। क्या हिंदी बोली है टेक्निकल सौरभ आपने, बहुत अच्छा लगा। संविधान के तहत अच्छा लगा, आपने बहुत सही उत्तर दिया। बी माजिद, किसका उत्तर है? सैंतीस का, थर्टी सेवन का ए कह रही हैं प्राइम मिनिस्टर इलेक्ट होता है, राजेश कह रहे हैं prime minister select, select Rajesh, technical Saurabh कह रहे हैं सी, ओके नॉमिनेट होता है, और अभिषेक कह रहे हैं सेलेक्ट होता है। चलिए देखते हैं, अपॉइंट होता है भाई, क्यों गलती करते हो, अपॉइंट होता है। इलेक्टेड तो क्या होते हैं, एमपीज होते हैं भाई, एमपीज इलेक्ट होते हैं लोकसभा के लिए। अपॉइंट कौन करता है? प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है ना। छोटी छोटी मिस्टेक से कर रहे हो।
चलिए, इलेक्ट तो एमपीज होते हैं, सभी को थोड़ी ना प्राइम मिनिस्टर बना दिया जाता है, फिर वो अपॉइंट होता है। हाँ चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। व्हाट इज द ऑब्जेक्टिव, देखिए सोशल जस्टिस, सामाजिक न्याय, what is the objective of social justice articulated in constitution, किसमें है? जो सामाजिक न्याय की बात करी जा रही है वो किस आर्टिकल में है आपके? आर्टिकल 14, आर्टिकल 15, आर्टिकल 16 या फिर प्रस्तावना प्रियम्बल में? आप बताइए किसमें है? सामाजिक न्याय की बात कह रहा है। हाँ संसद लोग अभी ठीक, अभी ठीक है। हाँ राजेश, गलती देखो, इलेक्टेड और अपॉइंटेड दो ही चीज हो सकती थी यहाँ पे, है ना। इलेक्टेड एमपीज होते हैं, अपॉइंटेड जो होता है वो कैबिनेट का बिल्कुल वो होता है, उसके बाद जो है आपका प्रेसिडेंट अपॉइंट कर देता है। Article 15, okay Majid is saying article 15, article 15 movie भी तो आई थी। हम्म, कास्ट, क्रीड, सेक्स और रिलीजन। चलिए और लोग, राजेश 38 बी, ओके आर्टिकल 15, कामिनी 38 डी प्रियम्बल, लिख देख लेते हैं, बिल्कुल सही, प्रस्तावना में है सामाजिक न्याय की बात, ठीक है। <clears throat> हाँ, बहुत बढ़िया सवाल है, आप लोग थोड़ा समय दीजिए, केबीसी की तरह सवाल है, ठीक है। आपको क्रम बताना है, देखिए ऑर्डर माने क्या होता है, क्रम। आपको क्रम बताना है कि आप इन शब्दों को हमारे प्रस्तावना में कहां कैसे देखते हैं। We the people of India, तो आप बताना है कि <clears throat> हैविंग सॉलेमली रिजॉल्व टू कॉन्स्टिट्यूट, आप बताइए ऑर्डर कौन सा रहता है, डेमोक्रेटिक, सोशलिस्ट, सोवरिन, सेक्युलर और रिपब्लिक के आने का ऑर्डर क्या रहता है, आपको बताना है यहां पर। पहले कौन सा देखते हैं, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद, उसके बाद। चलिए समय दीजिए, सही बताइए, आसान सा सवाल है। Okay A, Abhishek is saying A 32415, okay A उनतालीस का ए, ठीक है। तो सबसे पहले मतलब आप लोग का कहना है कि सबसे पहले आएगा सोवरिन, फिर आएगा सोशलिस्ट, फिर आएगा सेक्युलर, फिर आएगा डेमोक्रेटिक, फिर आएगा रिपब्लिक। मुझे लग रहा है जहां तक आप लोग बिल्कुल सही हैं और बिल्कुल ही सही हैं, बहुत बढ़िया। समय लिया, अच्छा खेले, ये अच्छा लगा, ठीक है, बहुत अच्छा बच्चा, बहुत अच्छा। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। ये देखो ये आ गया। अरे यार ये क्वेश्चन था क्या, मुझे पता ही नहीं था, मैं कमेंट सेक्शन में बोल रहा था। चलो कोई बात नहीं, बढ़िया है। प्रियम्बल जो है <clears throat> हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का, वो कितनी बार अमेंड हुआ है? 3 बार, 2 बार, 1 बार या कभी नहीं हुआ है? बेटा हिंदी अगली बार से टेक्निकल सौरभ बिल्कुल रहेगी, प्रयास हमारा बिल्कुल है कि अगली बार से हिंदी रहेगी। इस बार के लिए आप जो है इंग्लिश में देख लीजिए क्वेश्चन को, मुझे नहीं लगता है कि इतनी आ, आ, हिंदी नहीं आती होगी सबको। मैं हिंदी में फिर भी बोल ही दे रहा हूँ कि हमारा प्रस्तावना जो है, मतलब हमारा प्रस्तावना संविधान में कितनी बार संशोधित हुआ है, क्या वो 3 बार है, 2 बार, 1 बार या फिर कभी भी संशोधित नहीं हुआ है? ठीक है, चलिए बताइए।
फटाफट बच्चों, फटाफट बताइए कि क्या है। एक time during the emergency, okay C एक बार। दोनों रहे जी तो बेस्ट रहे, हाँ बिल्कुल वो तो रहेगा, बिल्कुल सही है। ओके राधेश्याम तोमर जी कह रहे हैं तीन बार हुआ है, अमिनी कह रही हैं दो बार हुआ है। दो बार का कोई लॉजिक है? बिल्कुल एक बार ही हुआ है। फोर्टी सेकेंड का अमेंडमेंट एक्ट है, सोवरेन सोशलिस्ट सेक्युलर वर्ड जोड़े गए थे, मिनी कॉन्स्टिट्यूशन बताया जाता है उसको, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए प्लानिंग कमीशन, ठीक है, योजना आयोग, planning commission constituted a high level committee, ठीक है, हाई लेवल का एक कमेटी बनाया गया था किसके लिए? फाइनेंशियल सेक्टर, वित्तीय विभाग में सुधार के लिए 2007 अगस्त में किसकी अध्यक्षता में बनाया गया था? देखिए आपको बताना है कि जो योजना आयोग, योजना आयोग ने एक हाई लेवल कमेटी बनाई थी किस चीज के लिए? वित्तीय विभाग के सुधार के लिए अगस्त 2007 में किसकी अध्यक्षता में? केवी कामत साहब के, रघुराम राजन के, विमल जालान के या फिर नन ऑफ दीज? ये NTPC लेवल का सवाल है, ये NTPC वाले ऐसे ही पूछ लेते हैं। कहो आपके 1990 का पूछ ले सवाल। ओके बी अभिषेक कह रहे हैं रघुराम राजन साहब के अध्यक्षता में बनाई गई थी, ठीक है। चलिए बाकी लोग, बाकी लोग बताइए बच्चों। ओके राधेश्याम जी कह रहे हैं बी रघुराम राजन साहब के, बढ़िया बढ़िया बहुत अच्छे। चलिए और लोग बताइए आप। चलिए देख लेते हैं इस प्रश्न का उत्तर क्या। बिल्कुल सही है आप दोनों लोग, रघुराम राजन साहब के अध्यक्षता में बनाई गई थी। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। देखिए अब इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन आ गए। इनकम टैक्स इन इंडिया में इसको इंट्रोड्यूस किसने किया था? देखिए इनकम टैक्स एक तरह का कैसा टैक्स है? इनकम टैक्स कैसा टैक्स है एक तरह का? ये हो गया इसको, ओके। इनकम टैक्स एक तरह का डायरेक्ट टैक्स है। किस तरह का टैक्स है ये बच्चों? डायरेक्ट टैक्स है, ठीक है। तो अब आपको बताना है कि इसको इंट्रोड्यूस किसने किया था? William Jones, James Wilson, Nicholas Kaldor या फिर महावीर त्यागी। ओके बी, बयालीस का बी जेम्स विल्सन। ओके देख लेते हैं, बिल्कुल बिल्कुल सही है, जेम्स विल्सन इसका उत्तर बिल्कुल ही सही है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं, बहुत बढ़िया, जेम्स विल्सन टेक्निकल बिल्कुल सही हो आप भी। कह रहा है कि पहला जो है सोने का रिफाइनरी कहाँ स्टेब्लिश हुआ? फर्स्ट गोल्ड रिफाइनरी स्टेब्लिश कहाँ हुआ? अहमदाबाद गुजरात में, शेरपुर महाराष्ट्र में, मैंगलोर कर्नाटक में या मुंबई महाराष्ट्र में? चलिए बताइए कहाँ पर हुआ बच्चा। हाँ बिल्कुल कामिनी आप भी सही है बेटा, 42 का B is the right answer. आपको बताना है गोल्ड रिफाइनरी, ठीक है, पहले सोने का जो रिफाइनरी है ये कहाँ स्टेब्लिश हुआ? अहमदाबाद, शेरपुर, बैंगलोर या मुंबई? रजनीश किसका उत्तर है बेटा ये? बयालीस का, तिरालीस का? तिरालीस का सी, ओके ठीक है, बैंगलोर कर्नाटक कह रही हैं। तैतालीस ए या फिर डी, ओके। बाकी लोग, बाकी लोग भी बताइए क्या होगा इसका उत्तर।
Okay, Abhishek is saying A, Ahmedabad. चलिए देख लेते हैं इसका उत्तर क्या। यह है शिरपुर महाराष्ट्र में बच्चा, शिरपुर महाराष्ट्र में, ठीक है, शिरपुर महाराष्ट्र में है, ठीक है। चलिए कोई नहीं, कोई नहीं, बढ़िया। अगला प्रश्न देखते हैं। आपको बताना है कि इसमें से which of the following is not an undertaking under the administrative control. देखिए जो रेल मंत्रालय है, रेल मंत्रालय के प्रशासनिक, ठीक है, नियंत्रण में ये कौन सी अंडरटेकिंग है जो नहीं है। अंडरटेकिंग होती है ना सबकी, सब अंडरटेकिंग्स, एक होती पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग्स, ठीक है, तो वो कौन सी नहीं है इनमें से जो अंडरटेकिंग है उसकी। सीसीआईएल है, Konkan railway corporation, Indian railway construction company limited या फिर डीजल लोकोमोटिव वर्क्स वाराणसी, कौन सी है? कौन सी अंडरटेकिंग है जो यहाँ पर प्रशासनिक नियंत्रण में नहीं है रेल मंत्रालय के? <clears throat> मेरे हिसाब से सभी लोग आप, अ, वाकिफ भी होंगे इन नामों से। 44 का डी, ओके, डीजल डीएलडब्ल्यू नहीं है, अच्छा चलिए बाकी लोग देखते हैं। C, okay, Indian railways construction company limited, बिल्कुल सही है, Indian railways construction company limited नहीं है बच्चा, ठीक है, Indian railways construction company limited जो है नहीं है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। कह रहा है कि अगर आरबीआई ने, if the RBI adopted an expansionist open market operations policy, this means that it will. RBI ने अगर एक प्रसार वाली जो है खुला बाजार की जो है मौद्रिक नीति होती है, ठीक है, अगर इसको कर लिया तो इसका मतलब क्या हो जाएगा कि ये, अ, खरीदेगा किसको, प्रतिभूओं को खरीदेगा कहाँ से, जो कि गैर सरकारी, अ, होंगे उनसे, या फिर जो है प्रतिभूओं को बेचेगा किसमें, खुले बाजार में, या फिर क्या करेगा कि जो वाणिज्यिक बैंक होते हैं इनको और क्रेडिट दे देगा किसमें, खुला बाजार में, या फिर क्या करेगा ये खुली घोषणा कर देगा बाजार में कि ये जो है अपने क्रेडिट को एक्सपेंड करना चाह रहा है, ठीक है। क्या चीज बेटा पहली बार आप सुन रहे हैं टेक्निकल, क्या सुन रहे हैं बेटा पहली बार आप, हमें बताइए। आरबीआई अगर एक, हाँ 45 का सी, ओके, ऑफर, अ, ये करेगा वाणिज्यिक बैंक को ऑफर करेगा कि मोर क्रेडिट, ठीक है, मोर क्रेडिट ऑफर करेगा किसमें, खुले बाजार में, ओके, हाँ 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 बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हर्षद मेहता केस में सुना था, ठीक है। कामिनी कह रही 45 का बी, ओके देख लेते हैं ना, 45 का C is the right answer, ठीक है। ये कॉमर्शियल बैंक्स को मोर क्रेडिट ऑफर करेगा किसमें, खुले बाजार में, ठीक है, खुले बाजार में, ओके ओके सर पीछे पिछले के क्वेश्चंस का आंसर बताइए, बताया तो था। IRCCL, Indian railways construction company limited बेटा 44 का टेक्निकल, हाँ।
चलिए, तो ये है offer commercial banks more credit in the open market, ठीक है, आरबीआई अगर एक्सपेंशनिस्ट ओपन मार्केट पॉलिसी को फॉलो करता है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। अब ये छोटा क्वेश्चन है कि शॉर्ट टर्म फाइनेंस जो होता है, ठीक है, जो कम समय के लिए जो वित्तीय होती हैं चीजें, ये इसका पीरियड क्या होता है, इसका काल कितना होता है, समय कितना होता है, पाँच महीने के लिए, दस महीने, बारह महीने या पंद्रह महीने, शॉर्ट टर्म का जो फाइनेंस होता है। फोर्टी फोर का सी ऑप्शन है बेटा, technical C option, I R C C L. Short term finance is usually for period ranging from five, ten, twelve या फिफ्टीन। ओके, ट्वेल्व मंथ्स माजिद, ये क्वेश्चन तुमसे गलत होना भी नहीं था। देखते हैं क्या होता है फिलहाल। राजेश भी कह रहे हैं सी, बिल्कुल बिल्कुल सही है, बारह महीने बिल्कुल सही है। शॉर्ट टर्म फाइनेंस जो होता है वो बारह महीने के लिए होता है। बहुत बढ़िया। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। डेफिसिट फाइनेंसिंग सब समझ ही रहे होंगे, डेफिसिट तो मतलब हमारा बजट ही डेफिसिट बनता है, ठीक है, घाटे का बजट जो होता है। तो डेफिसिट फाइनेंसिंग क्या मतलब होता है कि प्रिंटिंग न्यू करेंसी नोट्स, ठीक है, नए जो करेंसी नोट्स हैं उनका प्रिंट करना, रिप्लेसिंग करना किसको, नए करेंसी को विद वॉर्न आउट करेंसी जो खत्म हो चुकी हैं, जो ऑब्सोलीट हो गई, उनको करेंसी को रिप्लेस करके नई करेंसी लाना, या फिर पब्लिक एक्सपेंडिचर को in excess of public revenue, मतलब जो खर्च होते हैं पब्लिक एक्सपेंडिचर के उनको ज़्यादा करना किसके, रेवेन्यू के, राजस्व के मामले में, या फिर पब्लिक रेवेन्यू को ज़्यादा करना किसके मामले में, खर्च के मामले में, ठीक है, बताइए। <laughs> This is called a transformation. Earlier you were weeping and now you are laughing. This is called transformation. रोते हुए आते हैं सब, हंसता हुआ जो जाएगा, ठीक है। तो डेफिसिट फाइनेंसिंग आप हमें बताइए कि क्या होती है। नई करेंसी नोट्स को प्रिंट करना, रिप्लेस करना नई करेंसी को विद वॉर्न आउट करेंसी के साथ, पब्लिक एक्सपेंडिचर को ज़्यादा करना रेवेन्यू के मामले में, या रेवेन्यू को ज़्यादा करना पब्लिक एक्सपेंडिचर के मामले में। ओके, टेक्निकल सौरभ, ओके बेटा वो प्रश्न हो चुका है, ओके बारह महीने शायद, हाँ सही है बेटा वो सर सी का, ओके पब्लिक एक्सपेंडिचर को ज़्यादा करना पब्लिक रेवेन्यू के मामले में, हाँ ठीक है। डेफिसिट मतलब घाटे का जो वित्त होता है बेटा, मतलब जो करेंसी नोट्स तो आप लोग बिल्कुल ही समझ रहे होंगे जो कि चलन में होती हैं हमारे, उनको प्रिंट करना, या फिर जो जैसे करेंसी जो चीज़ खत्म हो रही होती है, ठीक है, उसको नई करेंसी के साथ रिप्लेस करना, ठीक है। एक्सपेंडिचर का मतलब है यहाँ व्यय से, ठीक है, राजस्व और व्यय, तो जो लोक व्यय होता है वो लोक राजस्व के मामले में ज़्यादा होना, या लोक राजस्व जो है लोक व्यय के मामले में ज़्यादा होना, आपको ये बताना है। कोई बात नहीं बेटा, तुक्का लग गया, सही होना चाहिए बस। ऑब्जेक्टिव में तो यही चीज़ होती है कि तुक्का भी लग करके सही हो जाए तो सही होना मेन है यहाँ पे। चलिए इसको देख लेते हैं। पब्लिक एक्सपेंडिचर, बिल्कुल आप सही थे यहाँ पर माजिद, ठीक है, शायद भी था वो भी, लेकिन सही था कि लोक व्यय जो है वो लोक राजस्व के मामले में ज़्यादा होना, वो डेफिसिट फाइनेंसिंग का होता है। <clears throat> डेफिसिट मतलब सीधी बात है, खर्च ज्यादा हो रहा है तो घाटे का तो बनेगा ही। Which of the following is not a part of machinery that settles industrial dispute. देखो औद्योगिक जो विवाद होते हैं uh, उसको जो समाप्त करने के लिए, उसको खत्म करने के लिए इनमें से कौन सा तरीका है वो नहीं है, ठीक है। कौन सा एक मशीनरी होता है, एक मैकेनिज्म होता है, एक तरीका होता है, वो नहीं है। इनमें से कौन से लोग हैं जो औद्योगिक विवाद को खत्म नहीं कर सकते हैं, ठीक है। क्या वो जो वेज कोर्ट है, वेज कोर्ट मतलब समझ रहे हैं जो अब पैसा होता है वो वाला है वेज कोर्ट। वर्क्स कमेटी है, कॉन्सिलेशन ऑफिसर्स हैं या बोर्ड ऑफ कॉन्सिलेशन है। 48 का ए, ओके वेज कोर्ट है, ठीक है, ए देख लेते हैं, बिल्कुल सही है आप लोग, वेज कोर्ट है, ठीक है। वेज कोर्ट की वजह से औद्योगिक जो मामले होते हैं उनका निस्तारण नहीं होता है, ठीक है। चलिए अगला प्रश्न देखते हैं। महात्मा गांधी ने, Mahatma Gandhi laid down four pre conditions for a satyagrahi. सत्याग्रही होने के लिए उन्होंने जो पूर्व, पूर्व शर्तें रखी थी सत्याग्रही बनने से, मतलब पैसिव रजिस्टर, आप विरोध तो कर रहे हो लेकिन किस तरह का कर रहे हो, निष्क्रिय। एक होता है एक्टिव, सक्रिय विरोध करना, ठीक है, रजिस्टर, लेकिन एक पैसिव होता है निष्क्रिय जो है विरोध करना। तो पैसिव रजिस्टर मतलब कि नॉन वायलेंस का, अहिंसा का पथ ग्रहण करोगे। तो सत्याग्रही बनने, बनने के लिए उनने चार जो है पूर्व शर्तें रखी थी। तो वो शर्तें किस लिए रखी थी, अपने इन प्रिंसिपल्स को करने के लिए। देखिए क्या क्या है, observe perfect chastity, adopt poverty, follow truth and cultivated fearlessness, ठीक है। Observe perfect chastity, gain money, follow truth and cultivated fearlessness. Observe perfect chastity, adopt poverty, follow truth and cultivated power, या फिर observe perfect chastity, gain power, follow truth and cultivated power. Okay, 49 का सी, राजेश सिंह सी। हाँ बेटा, ए आई एस से क्वेश्चन हो गए सारे, पहले ही थे, four, fifteen question, fifteen to twenty question पहले ही थे। You can scroll back the video and you can get up the questions based on A I H. कल हम लोग और क्वेश्चंस डिस्कस करेंगे। There will be mixed blend of history, geography and economics and polity every time, every day at 3 PM. Okay, 49 का सी, ओके देख लेते हैं ए। देखो चेक करो ना, देखो ऑब्जर्व करना परफेक्ट चेस्टिटी को, पॉवर्टी को अडॉप्ट करना, ट्रुथ को फॉलो करना और कल्टीवेट करना अपने अंदर किसको, निडरता को। कल्टीवेटेड पावर क्या है, जो निडर होगा उसके अंदर शक्ति अपने आप ही हो जाएगी। आप लोगों ने इतनी मूवीज देख रखी हैं, जो निडर होगा उसे कोई डर ही नहीं होता है। अब लोगों को वाला किस्सा तो याद है जब सुभाष चंद्र बोस जी के जो डॉक्यूमेंट्री बनी थी उसमें वो पहला वो धागे के ऊपर बोलता है तो उसके बाद बताता है कि निडर हो जाओ, तो निडर हो जाता है तो फिर मारने लग जाते हैं अपने कॉलेज के प्रोफेसर को ही। चलिए अगला देखते हैं, लास्ट सवाल होगा हमारे आज का और हमारा आज का सेशन का एंड होगा। आखिरी प्रश्न है हमारा कि मुगल एम्पेरर अकबर, देखिए मेडिवल इंडिया का भी क्वेश्चन आ गया कि जो मुगल शासक थे अकबर, उन्होंने अपने साम्राज्य को कितने भागों में बांट रखा था, कितने सूबे में बांट रखा था, 8, 5, 12 या फिर 10। चलिए आठ, बारह, पाँच या फिर दस, कितने सूबे में बांट रखा था मुगल एम्पायर अकबर ने? दस के पहले या चार के बाद? ओके बिल्कुल बेटा होता है, कराते हैं। ठीक है, तो मुगल एम्पायर अकबर ने डिवाइड किया था आठ में, ऐसा राजेश कहते हैं, आठ सूबे में। ओके, सौरभ कह रहे हैं पांच सूबे में। बाकी लोग माजिद, कामिनी, विनय, अभिषेक, फटाफट बताइए। ओके, आप भी कह रही हैं एट सूबे में। ठीक है, चलिए, माजिद कहाँ गायब हो गए? ए I H नहीं आ गया तो एम I H तो आ गया। चलिए देख लेते हैं कितने सूबे में बांट रहे हैं। ओके, माजिद कह रहे हैं बारह सूबे में। ओके, बिल्कुल सही है, बारह सूबे में बांट रखा था, बारह सूबे में बांट रखा था। तो ये हमारे आज के पचास सवाल थे। आप लोगों की तैयारी देख करके हमें बहुत अच्छा लगा। मैं अभिभूत हूं कि आप लोग बहुत अच्छी तैयारी कर रहे हैं। ठीक है, और आप लोग इसी तरह तैयारी करते रहिए ताकि हम लोग डेली डिस्कस करें तो आप लोगों से एक बहुत अच्छा हमें इनपुट मिले। ठीक है, तो कल मिलते हैं, आज शाम को सात बजे मिलते हैं करंट अफेयर्स के लिए, फिर कल तीन बजे मिलेंगे बिल्कुल इन्हीं क्वेश्चंस के साथ। कुछ नए क्वेश्चंस होंगे आपके हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी और इकोनॉमिक्स और एनवायरनमेंट के ऊपर, जो कि आप लोगों के आगामी एग्जाम्स में आप लोगों की बहुत ज़्यादा मदद करने वाले हैं। और शाम का जो हमारा सेशन चलता है सात बजे, वो चलता है हमारा कि करंट क्या चल रहा है। तो अभी हम लोग का करंट चल रहा है जनवरी में, तो शाम को मिलते हैं सात बजे। Till then take care, bye bye.